हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे YouTube channel ideal Dev classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका भाषा भारती लेके आए जो कक्षा सातवीं के लिए। और इस एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका को मध्य प्रदेश राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल द्वारा वर्ष 2023-24 में बनाया गया है। और आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको पाठ छः राखी का मूल्य, कौन सा पाठ बताएंगे? पाठ छः राखी का मूल्य के के प्रश्नों के उत्तर बताएंगे। लेकिन इनके प्रश्नों के उत्तरों को हल करने से पहले आपको क्या करना पड़ेगा, जो आपका पाठ छः है भाषा भारती का, उस पाठ का आप अच्छे से अध्ययन कर लीजिए। देखिए, ये राखी का मूल्य है, ये क्या है? एक एकांकी है। राखी का मूल्य क्या है? ये एक एकांकी है और इस एकांकी को हरिकृष्ण प्रेमी के द्वारा लिखा गया है। इसमें जो शब्दकोश दिए हैं, शब्दकोशों की आप तैयारी अच्छे से कीजिए, पाठ को पूरा पढ़िए, फिर शब्दकोश का अध्ययन कीजिए। शब्दकोश में जो कठिन शब्द हैं उन्हें किस प्रकार से हल हल करेंगे। फिर उसके बाद आपको प्रत्यय कहाँ लगाना है, उपसर्ग कहाँ लगाना है, यह मालूम होना चाहिए। सामासिक या समास क्या है, कौन कौन से शब्द सामासिक शब्द होते हैं, इसके बारे में जानकारी होना चाहिए। चलिए देखते हैं हम यहाँ पे पाठ छः राखी का मूल्य पूरी तैयारी में दिया है, इन्हें पढ़ लीजिएगा, ये पूरी तैयारी में क्या क्या दिया हुआ है। इसके बाद आपको जो बहुविकल्पी प्रश्न है, प्रश्न नंबर एक, प्रश्न नंबर एक क्या कह रहा है, रानी कर्मवती का हुमायूं को राखी भेजने के पीछे मुख्य उद्देश्य क्या था? देखिए यहाँ पे इस पाठ में रानी कर्मवती के बारे में बताया और हुमायूं के बारे में। रानी कर्मवती हुमायूं को राखी भेजती है, तो राखी भेजने के पीछे उसका मुख्य उद्देश्य क्या था ये बत, पूछा है। ए नंबर भाई बनाना, बी नंबर माफ़ी मांगना, सी नंबर सहायता मांगना और डी नंबर युद्ध करना। तो यहाँ पे इसका सही आंसर आ जाएगा आपका ए नंबर भाई बनाना। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर दो, तत्पुरुष समास में प्रधान पद होता है। ए नंबर पहला, बी नंबर दूसरा, सी नंबर तीसरा और डी नंबर अंतिम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा तत्पुरुष समास में प्रधान पद, पद होता है दूसरा, तो बी नंबर का ऑप्शन इसका सही होगा। इसके बाद नेक्स्ट आपको अति लघुत्तरीय प्रश्न आएंगे आपके। अति लघुत्तरीय प्रश्न में प्रश्न नंबर तीन है, हिंदू बेग कौन था? प्रश्न क्या है आपका, हिंदू बेग कौन था? आप इस प्रश्न का उत्तर यदि आपको देखना है तो आपकी पाठ्य पुस्तक भाषा भारती के प्रश्न क्रमांक उनतीस में पात्र परिचय में देख सकते हैं। पात्र परिचय में दिया है कि हिंदू बेग कौन है, तो आपको उसका उत्तर वहाँ पे मिल जाएगा। इसलिए हमने आपको पहले ही बताया है कि आपको क्या करना है, पुस्तक का अध्ययन करना अनिवार्य है। चलिए यहाँ पे हिंदू बेग का उत्तर बता देते हैं। हिंदू बेग कौन था? हिंदू बेग हुमायूं का सेनापति था। कौन था हिंदू बेग? हुमायूं का सेनापति था। तो इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर तीन कंप्लीट। नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर चार, रानी कर्मवती ने हुमायूं को राखी क्यों भेजी? तो आप उत्तर बताएंगे, रानी कर्मवती ने हुमायूं से बैरभाव समाप्त कर उसे भाई बनाने के लिए राखी भेजी। आपका प्रश्न नंबर चार यहाँ पे कंप्लीट होता है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर पाँच। प्रश्न नंबर पाँच क्या कह रहा है, हम लोग सदियों से हंसते हंसते प्राण न्यौछावर करते आए हैं, वाक्य में रेखांकित मुहावरे का अर्थ क्या होगा? तो यहाँ पर रेखांकित मुहावरा क्या है, न्यौछावर। न्यौछावर का अर्थ क्या होगा? तो न्यौछावर मीन्स होता है अर्पण करना। तो आप उसका अर्थ बता देंगे, न्यौछावर मीन्स होता है अर्पण करना। और उसका वाक्य में प्रयोग क्या करेंगे? रानी लक्ष्मीबाई ने अपने देश को बचाने के लिए अपनी जान न्यौछावर कर दी। इस प्रकार से आपका प्रश्न नंबर पाँच यहाँ पे कंप्लीट होता है। नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर छः। प्रश्न नंबर छः में क्या दिया है? जहाँ पनाह ऐसे मग्न है, महारानी कर्मवती ने क्या जादू का पिटारा भेजा है? वाक्य में जहान पनाह कौन है? तो आप यहाँ पर देखिए, जो वाक्य है यहाँ पर जहान पनाह कौन है, तो वाक्य में जहान पनाह बादशाह हुमायूं है। तो आपको उत्तर क्या हो जाएगा? वाक्य में जहान पनाह कौन है? बादशाह हुमायूं है। इस प्रकार से आपका प्रश्न नंबर छः का उत्तर कंप्लीट होता है। इसके बाद नेक्स्ट आपके प्रश्न कौन से आएंगे? अब लघुत्तरीय प्रश्न करेंगे। लघुत्तरीय प्रश्न में क्या दिया है? प्रश्न नंबर सात, रानी कर्मवती का पत्र पढ़कर हुमायूं की जगह आप होते तो क्या करते? तो उत्तर में देखिए, रानी कर्मवती का पत्र पढ़कर हम भी पुराने बैर को भुला देते और भेजी हुई राखी का सम्मान करते। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर सात का उत्तर यहाँ पे कंप्लीट होता है। नेक्स्ट प्रश्न आएगा आपका प्रश्न नंबर आठ। प्रश्न नंबर आठ में क्या दिया है? पाठ में आए योजक चिन्ह, योजक चिन्ह ये बना हुआ है, वाले शब्दों को छांट कर लिखिए। जो आपका पाठ है, पाठ छः, राखी का मूल्य, ये एक एकांकी है। इस एकांकी में आए जो योजक चिन्ह वाले शब्द हैं उनको छांट के लिखना है। तो देखिए, पाठ में आए योजक चिन्ह वाले शब्द कौन से हो गए? हंसते हंसते, दूर दूर, बैर विरोध, रस्मों रिवाज, खाना पीना, भला बुरा आदि। ये क्या हो गए आपके योजक चिन्ह वाले शब्द हैं जो आपकी पाठ, कौन सा पाठ है, राखी का मूल्य में आए थे, उनको हमने यहाँ पे लिख दिए। नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर नौ, रा, राखी वह शीतल प्रलेप है, राखी वह शीतल प्रलेप है जो सारे घाव भर देती है। पंक्ति का अर्थ अपने शब्दों में लिखिए। तो उत्तर देखिए इसका, राखी बैर भाव रूपी घावों को भरने के लिए मरहम का काम करती है जो सारे बैर भावों को जलाकर भस्म कर देती है। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर नौ का उत्तर कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट प्रश्न आएगा आपका प्रश्न नंबर दस। <clears throat> प्रश्न नंबर दस क्या कह रहा है? जिन्हें प्राण देने की चाह हो वे ही राखियाँ स्वीकार करें। इस पंक्ति में रानी का क्या आशय है? देखिए, इस पंक्ति में रानी का आशय है, रानी कौन थी? कर्मवती। रानी कर्मवती मेवाड़ के वीर सपूतों को मेवाड़ की रक्षा के लिए ललकारते हुए राखियां आगे बढ़ाती हैं और कहती हैं कि वे भी लोग राखियों को लें जिन्हें प्राण, प्राण देने का चाव हो। यहाँ पे आपका प्राण आ जाएगा, यहाँ पे प्राण कर देंगे, इसे क्या कर देंगे? प्राण देने का चाव हो। इस प्रकार बच्चों आपका प्रश्न नंबर दस यहाँ पे कंप्लीट होता है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आते हैं आपके दीर्घोत्तरीय प्रश्न। देखिए दीर्घोत्तरीय प्रश्न क्या है? प्रश्न नंबर ग्यारह, राखी के अलावा आप किसी अन्य त्यौहार के बारे में आठ से दस पंक्तियों में लिखिए। तो बच्चों यहाँ पे आपको जो राखी का एक त्यौहार है, इसके अलावा आप दशहरे, दीपावली या जो भी त्यौहार हैं आपके, उस पर क्या कर सकते हैं, यहाँ पे दस वाक्य लिख सकते हैं। जैसे हमने दीपावली त्यौहार पे दस वाक्य लिखे बताए यहाँ पे। पहला वाक्य है, दीपावली को दीपों का त्यौहार भी कहा जाता है। दिवाली भारत का सबसे लोकप्रिय त्यौहार है। यह त्यौहार भगवान राम की याद में मनाया जाता है। इसके बाद चौथा पॉइंट है दिवाली का पहला दिन धनतेरस के पर्व के से शुरू होता है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, दीपा, दिवाली के दिन हिंदू लोग घरों में माता लक्ष्मी और भगवान गणेश जी की पूजा करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, दिवाली भारत में मनाए जाने वाले प्रमुख त्योहारों में से एक है। और जो भी चीज़ आपको लगती है दिवाली से संबंधित, तो आप इस प्रकार से यहाँ पे आठ से दस लाइनें लिख सकते हैं। आपका प्रश्न नंबर ग्यारह कंप्लीट होता है। नेक्स्ट प्रश्न आएगा आपका प्रश्न नंबर बारह। प्रश्न नंबर बारह में क्या दिया है, राखी के महत्व को आठ से दस पंक्तियों में लिखिए। चलिए, राखी का महत्व। नंबर एक, राखी हिंदुओं का एक पवित्र एवं प्रमुख त्यौहार है। नंबर दो, श्रावण मास की पूर्णिमा को रक्षाबंधन मनाया जाता है। नंबर तीन, यह त्यौहार हर साल अगस्त के महीने में पड़ता है। नंबर चार, राखी भाई बहन के बीच प्यार और अटूट रिश्ते का प्रतीक है। और नंबर पाँच में सभी बहनें अपने भाइयों को रक्षा सूत्र राखी बांधती हैं। नंबर छः, राखी बांधने के साथ ही बहनें अपने भाइयों को, भाइयों की कुशलता की कामना करती हैं। नंबर सात, भाई जीवन भर अपनी बहनों की रक्षा करने का वचन देता है। किसमें? राखी पर्व में। फिर नेक्स्ट है, सभी धर्मों के लोग इसे बड़े ही हर्षोल्लास के साथ मनाते हैं। इस प्रकार आप राखी के महत्व को आठ दस पंक्तियों में बता सकते हैं। आपका प्रश्न नंबर बारह कंप्लीट होता है और इस प्रश्न के साथ ही आपका पाठ कौन सा, पाठ छः राखी का मूल्य समाप्त हुआ। बच्चों, आपको हमने जो राखी का मूल्य पाठ समझा है उसके प्रश्न उत्तर बताए, ये अच्छे लगे हों तो आप हमारे चैनल ideal Dev classes को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एवं अन्य ग्रुप में शेयर जरूर कीजिए।